नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम की धारा 18 1 के तहत किस प्रकार हम लोग पुलिस अधीक्षक सह लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ भी शिकायत वाद दायर कर सकते हैं और उस शिकायत वाद में किस तरह की सुनवाई सूचना आयोग में की जाती है, इसकी संपूर्ण जानकारी आप लोग इसी वीडियो में प्राप्त करेंगे। चलिए, इस चैनल को जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे हो रहे भ्रष्टाचार को उजागर करने में आप भी rti का उपयोग कर भारत को भ्रष्टाचार मुक्त करने में कुछ मदद कर सकें तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। मैं बिहार राज्य से हूँ। बिहार राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष मैंने एक पुलिस अधीक्षक सह लोक सूचना पदाधिकारी की शिकायत किया है। यह शिकायत बाद में भी सुनवाई शुरू हो गई है। आप लोग भी इस तरह आप शिकायत बात कर सकते हैं। धारा 18 1 के तहत महाशय लोक सूचना पदाधिकारी का नाम पूरा पता लिखेंगे। यहाँ ध्यान रखेंगे, मैंने भी कुछ सूचना आयोग के नियमानुसार यहाँ उस समय नाम दाखिल नहीं किया था, लेकिन आप लोग जिस भी पदाधिकारी के खिलाफ शिकायत बात दायर करेंगे तो उस पदाधिकारी लोक सूचना पदाधिकारी का यहाँ पर नाम अवश्य लिखेंगे और उनका पूरा पता लिखेंगे। पिन कोड सहित आवेदक अपना पूरा पता लिखेंगे। मैंने उपरोक्त कार्यालय के लोक सूचना पदाधिकारी को सूचना अधिकार अधिनियम के तहत दिनांक, जिस भी दिनांक को आप दिए होंगे प्रपत्र को, वहाँ वर्णन करेंगे, द्वारा सूचना की मांग की, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा वांछित सूचना उपलब्ध नहीं कराई गई। केवल ज्ञापांक कितना दिनांक कितना से पुलिस निरीक्षक उदाकिशुनगंज अंचल के पास जांच कर आवश्यक कार्रवाई हेतु भेजने की बात बताई गई, जबकि मैंने एसएचओ, डीएसपी एवं पूर्व इंस्पेक्टर एवं पूर्व एसपी की शिकायत पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश से किया था। एक शिकायत मैंने माननीय उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से किया था। कई लोक सेवक, कई लोक सूचना पदाधिकारी, कई पुलिस पदाधिकारी सूचना अधिकार का प्रयोग करने के कारण, भ्रष्टाचार का उजागर करने के कारण मेरी हत्या करवाने का भी प्रकार प्रयास किया गया था। इस संबंध में ही मैंने एक माननीय उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को यह आवेदन पत्र प्रेषित किया था। देखिए, आप लोग भी इस तरह अगर भ्रष्टाचार हो रहा है, लोक सूचना पदाधिकारी या लोक सेवक कोई काम ठीक से नहीं कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ आप माननीय मुख्य न्यायाधीश के समक्ष उच्च न्यायालय में भी शिकायत बात दायर कर सकते हैं। मैं एक दिव्यांग व्यक्ति हूँ, जिस कारण दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 के अंतर्गत वाद दायर करने के संबंध में इन पदाधिकारियों के खिलाफ पटना हाई कोर्ट में एक शिकायत वाद दायर किया था। यह मैंने कई पृष्ठों में किया है। मैं आप लोगों को कुछ पृष्ठों का ही केवल दिखा रहा हूँ, जिससे आप लोग भी, मैं नौ पृष्ठ में कुल किया था शिकायत, जिस पर मैंने निवेदन किया था कि अतः श्रीमान से करवत प्रार्थना है कि वर्णित प्रतिवादी के विरुद्ध वाद स्वीकार कर हो रहे मुझ दिव्यांग के परिवार पर अत्याचार पर निष्पक्ष जांच करवाकर दोषी पर न्यायिक कार्रवाई करवाने की कृपा की जाए, जिससे मुझ दिव्यांग के परिवार के जान माल, इज्जत, आबरू और संपत्ति की सुरक्षा हो सके एवं मुझ दिव्यांग के परिवार को ससमय न्याय मिल सके। इस तरह करके मैंने <clears throat> इन पदाधिकारियों के खिलाफ शिकायत बात दायर करने हेतु पटना उच्च न्यायालय में एक पिटीशन प्रेषित किया था, जिस संबंध में मैंने फिर पुनः पटना हाई कोर्ट में एक rti लगाई, जिसके अंतर्गत मुझे जवाब दी गई थी। आप लोग देख लें, यह पटना हाई कोर्ट में rti लगाने के बाद मुझे जानकारी दी गई। देखिए, यह है PSC Patna high court, letter number, date है, यह मेरा नाम और पता है। right to information act के तहत यह दी गई है। Your petition dated इतना, स्पीड पोस्ट बीइंग नंबर इतना, डेटेड इतना, has been forward to superintendent of police Madhepura, stating threaten to look into the matter and you have also been intimated about the same. इस प्रकार करके भेजा गया था मुझे सूचना। इसी संबंध में मैंने फिर पुलिस अधीक्षक कार्यालय में rti लगाकर जानकारी मांगी, तो उन्होंने केवल यह जानकारी दी गई थी कि आपके वाद से संबंधित जांच हेतु पुलिस निरीक्षक को भेजा गया है। ये सभी पदाधिकारी आपस में मिलकर मेरे ही खिलाफ साजिश रचते आ रहे थे, इसलिए मैंने शिकायत वाद दायर उच्च न्यायालय में किया था, जिस पर इन्होंने भी संबंधित पदाधिकारी पर कोई कार्रवाई नहीं की है, पुलिस अधीक्षक मधेपुरा के द्वारा भी। इसलिए मैंने पुलिस अधीक्षक मधेपुरा के खिलाफ भी एक शिकायत बाद सूचना आयोग में दायर किया है, जिस पर सुनवाई चल रही है। आप लोग अच्छी तरह समझ रहे हैं कि किस प्रकार बिहार में भ्रष्टाचार बढ़ता जा रहा है। हर पदाधिकारी, हर कार्यालय, किसी भी न्यायालय की भी बात सौ समय नहीं मानते, अपनी मनमानी करते हैं और आवेदक को गुमराह कर, परेशान कर, प्रताड़ित कर, यहाँ तक कि झूठी एफआईआर भी दर्ज करवा देते हैं। ऐसी शिकायत आपके लोगों के साथ हो तो आप लोग अवश्य अपनी सुरक्षा हेतु या अपनी जांच पड़ताल हेतु अपनी मांग को राज्य सूचना आयोग के मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष भी शिकायत दायर कर सुनवाई करवा सकते हैं। इस वीडियो को ज़रूर आप लोग शेयर करेंगे जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा इस चैनल पर तीन प्लेलिस्ट बना हुआ है, must use RTI, against corruption एवं हेल्थ is wealth. आप लोग सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट में जाकर अनेक प्रकार की जानकारी लेकर भ्रष्टाचार के खिलाफ आप आसानी से लड़ सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे भी सपोर्ट करेंगे, जिससे मुझे भी आप लोगों के सहयोग से भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने का एक अद्भुत साहस, एक अद्भुत क्षमता हो सके, जिससे मैं आसानी से इसके खिलाफ लड़कर भारत को भ्रष्टाचार से मुक्त करने में कुछ सहयोग कर सकूं। जय हिंद।